आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
The production of new characteristic by introducing new genes and altering the genome is called. यहाँ पे पूछा गया है कि जब न्यू कैरेक्टर्स जो है वो प्रोड्यूस किए जाते हैं न्यू जीन्स और ऑल्टर किया और ऑल्टर करने के बाद जीनोम को, उस चीज को या फिर उस प्रोसेस को हम लोग किस नाम से जानते हैं। तो बेसिकली ये प्रोसेस जो है वो हम लोग जीन मैनिपुलेशन के नाम से जानते हैं, जहाँ क्या होता है कि थ्रू जेनेटिक इंजीनियरिंग जो साइंटिस्ट है वो क्या करते हैं, वो डिफरेंट प्लांट्स को लेते हैं और उनके जो कैरेक्टर सबसे ज्यादा वायबल और स्पेशल होते हैं उसको ये लोग इकट्ठा करते हैं और इसी कैरेक्टर्स को क्या करते हैं ये लोग दूसरे प्लांट में जो कि डिजायर प्लांट है, डिजायरेबल प्लांट, उसमें, उसमें डालते हैं और फिर उस प्लांट को क्या किया जाता है, कल्टीवेट कराया जाता है। जिससे कि क्या होता है कि जो प्लांट कल्टीवेट कराया गया उसमें वही सारे कैरेक्टर्स हैं जो कि साइंटिस्ट को चाहिए था और यही चीज साबित करता है कि उनके जो जीन्स है वो ऑल्टर हो चुके हैं और उनके जो न्यू एलील्स है या फिर न्यू कैरेक्टर्स है वो भी ट्रांसमिट हो चुके हैं, जो कि नेचर के लिए या फिर नेचर में उनके रहने के लिए बहुत ज्यादा सुइटेबल माना जाता है। तो यही चीज को, इसी प्रोसेस को जीन मैनिपुलेशन कहा जाता है, जो कि लेबोरेटरी यानी इन विट्रो कंडीशन में किया जाता है। तो हमारा थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। बाकी भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला है स्प्लाइसिंग। तो स्प्लाइसिंग जो है वो जीन में किया जाता है, जहाँ पे क्या होता है कि जो इंट्रॉन्स होते हैं उसको कट करके निकाल दिया जाता है और उसी जगह जो एक्सॉन टर्मिनल्स होते हैं उसको ज्वाइन कराया जाता है और यही चीज होता है स्प्लाइसिंग में। नेक्स्ट है जेनेटिक्स, जहाँ पे जीन और जो जीन के बिलोंगिंग्स है उसके बारे में स्टडी किया जाता है कि कौन सा कहाँ पास कर रहा है और किसके कैरेक्टर्स जो हैं वो दिख रहे हैं या फिर विजिबल हो रहे हैं। डोमिनेंट, रिसेसिव, ये सारे चीजें भी जेनेटिक्स के अंदर ही काउंट होते हैं। लास्ट है टोटीपोटेंसी, जहाँ पे क्या होता है कि माना जाता है कि एक सिंगल सेल में इतना एबिलिटी होता है कि वो बहुत ज्यादा डिवाइड होने के बाद डिफरेंशिएटेड सेल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। डिफरेंशिएटेड सेल्स, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम लोग जाइगोट को देखें तो जाइगोट एक ऐसा सेल है जो कि सिंगल या फिर हम लोग डिप्लॉयड सेल भी कह सकते हैं, और ये जो जाइगोट है वो फिर क्या करता है कि मल्टीपल डिविजन्स करते हैं और यही जो मल्टीपल डिविजन्स होते हैं।
ये माइटोसिस के थ्रू होता है और यही माइटोसिस से क्या होता है कि डिफरेंट ऑर्गन्स और डिफरेंट टिश्यूज जो है वो फॉर्म करते हैं। और यही जो डिफरेंट ऑर्गन और टिश्यूज है फ्रॉम द सिंगल सेल, इसी चीज को टोटीपोटेंसी कहा जाता है। तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा थर्ड, जो कि जीन मैनिपुलेशन है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।